So I guess this is Sunil और स्वागत है आप सभी का genron tech पे। Uh, आज जो है वो बताने वाले हैं सम ऑफ टॉप स्मार्टफोन्स पंद्रह हज़ार की कीमत में। अब बजट है पंद्रह हज़ार, तो वीडियो पूरा अंत तक देखो। आज के कुछ बढ़िया से चुनिंदा स्मार्टफोन बताऊंगा। uh, साथ ही मैं स्मार्टफोन बजट के हिसाब से ये भी देखेंगे गेमिंग परफॉर्मेंस कौन से स्मार्टफोन का अच्छा मिल जाएगा, कैमरा किसका अच्छा मिल जाएगा। तो सबसे पहला जो स्मार्टफोन है वो है सैमसंग का गैलेक्सी F22। बढ़िया सा स्मार्टफोन है, बजट स्मार्टफोन है। 6.4 इंच की बढ़िया सी स्क्रीन मिलती है, 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है। अब गेमिंग परफॉर्मेंस को लेके 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले इतना बेहतरीन नहीं माना जाएगा, बट कहते हैं कि फ्लूइड एक्सपीरियंस लेना है सॉफ्टवेयर को एक्सेस करने का, ब्राउजिंग का, तो 90 हर्ट्ज़ वाकई में एक बेहतरीन सा आ, जो फीचर है वो दिया गया है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले है वो आपको मिल जाता है। आ, अब यहाँ पर बात करें चार्जिंग की, स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए दो घंटे लगभग लग जाते हैं, जो मुझे लगभग नहीं इतना बेहतरीन लगा है। 15 वॉट का चार्जर जो है इसके साथ में आपको मिल जाता है। इसी के साथ दोस्तों कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो थोड़ा सा एवरेज कैमरा परफॉर्मेंस है। वीडियो क्वालिटी की बात करें तो डे लाइट में बहुत अच्छे वीडियो शूट्स आप कर सकते हैं फुल एच डी के अंदर। गोरिल्ला ग्लास 5 जो है वो मिल जाता है। बॉडी नॉर्मली जो स्मार्टफोन की है प्लास्टिक यूनी बॉडी जो है वो दी गई है। साथ ही में आपको एक बढ़िया सा ऑप्टिमाइज यूआई मिल जाता है जो वन यूआई है 3.1, जो आपके सारे ऐप्स एंड सारे सिस्टम को स्मूथली चला सकता है। प्राइसिंग की बात करें लगभग साढ़े बारह हज़ार रुपये कीमत है। सम ऑफ बेसिक फीचर की बात करें तो MediaTek Helio G eighty processor मिल जाता है। फोर जी बी का रैम, सिक्सटी फोर जी बी का बेस वेरिएंट इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी जो बहुत बढ़िया है, आराम से डेढ़ से दो दिन चल जाएगी। क्वाड कैमराज आपको मिलता है, 48 megapixel, eight plus two plus two megapixel और 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। तो ये लगभग साढ़े बारह हज़ार की कीमत का स्मार्टफोन है, बजट है साढ़े बारह हज़ार का, तो आप ये वाला स्मार्टफोन बाय आउट कर सकते हैं। सो गाइस अब चलते हैं नंबर टू स्मार्टफोन के ऊपर जो है रियलमी का Narzo 30। अब ये स्मार्टफोन बढ़िया सा बजट स्मार्टफोन है। खास बात करें इसमें भी आपको 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिल जाता है। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस बहुत ही फ्लूइड मिलेगा 90 हर्ट्ज़ के डिस्प्ले के ऊपर। अब यहाँ पर ये एक बढ़िया सी चीज़ है कि इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो आपको मिल जाता है मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी फाइव, जो लगभग मिड रेंज गेमिंग को लेके एक लगभग अच्छा प्रोसेसर है। तो ये स्मार्टफोन आप ले सकते हैं अगर आप एक मिड रेंज गेमिंग खेलना चाहते हैं तो। तो ये प्रोसेसर जो है आसानी से इंटेंस गेमिंग को भी हैंडल कर सकता है। गेम खेलते वक्त ये स्मार्टफोन थोड़ा सा हीटअप हो जाता है, नॉर्मली हर एक स्मार्टफोन होता ही है, तो यहाँ पर आपको हीटिंग जो है वो देखने मिल जाएगी। कैमरा परफॉर्मेंस इसका भी लगभग एवरेज टाइप है।
अच्छी फ़ोटोज़ निकाल सकता है ये डे लाइट के दौरान और बट लो लाइट में यहाँ पर आपको जो फ़ोटोज़ है उस पर थोड़ा सा नॉइज़ देखने के लिए मिल जाता है। तो अगर बहुत ही कम लाइट है तो कैमरा परफॉर्मेंस इतना बेहतरीन नहीं है इस स्मार्टफोन का। Video performance is very decent. इसमें आप 4K तक वीडियो जो है वो शूट कर सकते हैं और फाइव थाउजेंड एम एच की अच्छी खासी बैटरी मिल जाती है जो लगभग डेढ़ दिन तक चलती है। अब इसे आप एक घंटा दस मिनट के आसपास चार्ज कर सकते हैं। इसके साथ आपको 30 वॉट का अच्छा खासा फास्ट चार्जर जो है वो खरीदने के लिए मिल जाता है, मतलब बॉक्स के अंदर ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बात करें सम ऑफ बेसिक स्पेसिफिकेशन की तो 6.5 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले मिलता है। मीडियाटेक का हेलियो जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर जो है वो दिया गया है। Six G B one twenty eight G B का स्टोरेज का इसका वेरिएंट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है और ट्रिपल कैमरा जो है वो आपको देखने के लिए मिलेगा forty eight plus two plus two और सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा फ्रंट में देखने के लिए मिल जाएगा। तो बात करें इसके प्राइस की, इसकी प्राइस लगभग तेरह हज़ार रुपये है और ये आपको अमेज़न फ्लिपकार्ट पे ख़रीदने के लिए मिल जाएगा। वैसे सारे जितने भी स्मार्टफोन इनका परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आप करंट प्राइस देखना चाहते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और ज़रूर चेकआउट कीजिए। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं, because ऐसे बहुत सारे अच्छे वीडियोस हम आपके लिए बनाते रहते हैं। तो ज़रूर भाई सब्सक्राइब मारो, बेल आइकन दबाओ, सबसे इंपॉर्टेंट बेल आइकन दबाओ, नो ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करो। सो जब बात करें तीसरे स्मार्टफोन की तो ये है Redmi Note 10 10S। बढ़िया सा स्मार्टफोन है, budget is around fifteen thousand, six point forty three inch का डिस्प्ले मिल जाता है जो एक लगभग बढ़िया सा फुल एच डी डिस्प्ले है। मीडियाटेक का हेलियो जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। Six G B sixty four G B का बेस वेरिएंट है। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है देखने के लिए और क्वाड कैमरा जिसमें आपको दिए गए हैं जो है sixty four megapixel eight plus two plus two और थर्टीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा। बजट इज़ अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड. अगर आप पंद्रह हज़ार की कीमत में अच्छा सा स्मार्टफोन देख रहे हैं तो ये भी बढ़िया सा हो सकता है जो है रेडमी का नोट टेन एस। बढ़ते दोस्तों अगले चौथे स्मार्टफोन की तरफ जो है Redmi Note 10 10। इससे पहले हमने टेन एस की बात की थी, अब हम बात कर रहे हैं Note 10 की। Note 10 की बात करें एज कंपेयर टू टेन एस, बहुत ही स्लिमर है, लाइटर स्मार्टफोन है जो बहुत ही बढ़िया हाथों में फील देता है। सिक्स पॉइंट फोर्टी थ्री इंच का डिस्प्ले मिल जाता है जो एक लगभग full H D AMOLED display है। और खास बात करें डिस्प्ले की तो ये जो कलर्स है बहुत ही बढ़िया से रिप्रेजेंट करता है, बहुत ही साफ सुथरी क्रिप्स डिटेल मिलती है। कलर्स जो है वो थोड़े से पॉप आउट होते हैं स्क्रीन से, तो बहुत ही मज़ेदार लगता है ऐसी डिस्प्ले पर काम करने के लिए। साथ ही में दोस्तों इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 678 प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाएगा जो आपके लगभग गेमिंग टास्क और डे टू डे टास्क को ईजिली हैंडल कर सकता है। बैटरी जो है बहुत अच्छी इसमें दी गई है, लगभग पूरे दिन तक आप इस स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हैं और क्विक चार्ज से आप इस स्मार्टफोन को जल्दी से चार्ज कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिल जाता है जो बहुत अच्छे डे लाइट शॉट्स लेता है और इनफैक्ट नाइट में भी आप इसमें बढ़िया से फ़ोटोज़ क्लिक आउट कर सकते हैं।
बात करें सम ऑफ स्पेसिफिकेशन की, प्राइसिंग is around साढ़े तेरह हज़ार रुपये के आसपास। 6.43 इंच का डिस्प्ले है जो एक फुल एच डी डिस्प्ले है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 678 मिलता है, four G B sixty four G B का बेस वेरिएंट है। डिफरेंट वेरिएंट्स और मिल जाएंगे, आप ऑनलाइन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी पूरे दिन तक ईजिली आप हैंडल कर सकते हैं। क्वाड कैमराज मिल जाते हैं जहाँ पे आप मैक्रो शॉट्स ले सकते हैं, बढ़िया से फोटोज़ क्लिक कर सकते हैं और थर्टीन मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है। अब दोस्तों बात करते हैं अगले स्मार्टफोन की, तो ये है मोटोरोला का मोटो जी थर्टी। बढ़िया सा बजट स्मार्टफोन है, प्राइसिंग थोड़ी सी सस्ती है यहाँ पे इस बढ़िया से स्मार्टफोन की। नया सा डिज़ाइन है स्मार्टफोन का, 6.5 इंच का डिस्प्ले जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा, ड्यू ड्रॉप नॉच देखने के लिए मिल जाएगा टॉप के ऊपर। इसका जो फ्रेम है वो प्लास्टिक का बनाया हुआ है, जो स्मार्टफोन की फ्रेम है। इसी के साथ ये आपको I P X fifty two rating water resistant देता है, जहाँ पे इसके जो सिम ट्रे है उस पर भी रबर सील दिया गया, मतलब इसको आप पानी में भी डालेंगे तो लगभग स्मार्टफोन जो है वो ख़राब नहीं होगा। इसमें आपको मिलता है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 662 और चार जी बी का रैम, सिक्सटी फोर जी बी का बेस वेरिएंट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलता है, जो बहुत अच्छी चीज़, बहुत अच्छी सी चीज़ है। ट्वेंटी वॉट्स का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिलता है, जो मेरे हिसाब से एक अच्छा ऑप्शन है यहाँ पर सस्ते में एक स्मार्टफोन खरीदने के लिए। एंड्रॉयड 11 मिल जाता है इसके बॉक्स के अंदर। साथ में कैमरे की बात करें, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा मिल जाता है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ ऑफ सेंसर कैमरा इसके अंदर आपको दिया गया है। डी लाइट फोटोज़ आप क्लिक कर सकते हैं जो बहुत अच्छी आ जाती है, डिटेल्ड फोटोज़ आपको मिल जाती है। अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी है जो आपको ऑफर करता है एक बढ़िया सी फोटो, बट यहाँ पे थोड़ा सा लॉस हो जाता है डिटेलिंग में, डिटेल्स जो है इतनी साफ़ सुथरी आपको नहीं देखने मिलती। मैक्रो लेंस भी है जहाँ पे आप अच्छे से मैक्रो फोटोज़ और मैक्रो शॉट्स ले सकते हैं, बट प्रॉब्लम यहाँ पर आ जाती है कि रेजोल्यूशन बहुत ही ज़्यादा कम दिया गया है इन फोटोज़ का। लो लाइट परफॉर्मेंस की बात करें कैमरे की, तो यहाँ पे फोटोज़ खींचते वक्त लो लाइट में जो डिटेल्स है फोटोज़ की वो थोड़ी सी शेड आउट हो जाती है। फुल एच डी वीडियोज़ आप निकाल सकते हैं बहुत ही ईजीली और एक सेल्फी शूटर मिल जाता है जहाँ पे आपको इनबिल्ट स्टेबलाइजेशन जो है स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पर बात करें प्राइसिंग की, तो the price is around eleven thousand rupees, ग्यारह हज़ार की कीमत है स्मार्टफोन की। बट अगर आपका बजट थोड़ा सा और बेहतर है तो मेरे हिसाब से ये स्मार्टफोन आप ना खरीदें, बिकॉज कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा वीक है इस बढ़िया से स्मार्टफोन का जो है मोटोरोला का। बेसिक चीज़ें की बात करें तो it comes with five thousand M H battery, Qualcomm का स्नैपड्रैगन 662 है, हाफ एच डी स्क्रीन जो है वो आपको मिल जाती है uh, और लगभग साढ़े छः इंच की स्क्रीन है और क्वाड कैमरास इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो अगर आपका बजट ग्यारह हज़ार के आप पास है तो ये खरीद सकते हैं, बट मेरे हिसाब से अगर थोड़ा सा बजट आप इंक्रीज़ करें तो और बेहतरीन स्मार्टफोन आप खरीद सकते हैं इन्हीं दिए हुए लिस्ट में से। एट द एंड मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इन सारे स्मार्टफोन में से सबसे बढ़िया स्मार्टफोन कौन सा है जो आप ले सकते हैं। इस वक्त जो ये टॉप फाइव स्मार्टफोन है जो मैं लिस्ट में ले रहा हूँ, ये अब तक वो सारे बेस्ट स्मार्टफोन हैं जो मार्केट में अवेलेबल सारे 15,000 के रेंजेस में से टॉप फाइव स्मार्टफोन है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे सबसे आखिरी स्मार्टफोन की जो है पोको का M3। ये भी एक बजट स्मार्टफोन है, प्राइसिंग बहुत ही कम है। प्राइस की बात करें तो ये लगभग आपको साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास खरीदने के लिए मिल जाएगा। इसमें आपको लगभग साढ़े छः इंच की फुल एच डी स्क्रीन मिल जाती है, ड्यू ड्रॉप नॉच मिल जाता है ऊपर की तरफ, साइड बटन फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इसमें मिलता है, स्टीरियो स्पीकर है और आईआर सेंसर मिल जाता है जहाँ पे आप रिमोटली किसी भी डिवाइस को ईजिली कंट्रोल कर सकते हैं। नॉर्मली ये जो स्मार्टफोन है दो चार्जर सपोर्ट करता है, अठारह वॉट का चार्जर भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर बाईस साढ़े बाईस वॉट का चार्जर भी यूज़ कर सकते हैं, बट बॉक्स में इस वक्त साढ़े बाईस वॉट का चार्जर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बैटरी की बात करें, लगभग डेढ़ दिन तक बैटरी जो अच्छे से काम करेगी, कंप्लीटली चार्ज होने के लिए दो घंटे लग जाएंगे इस बढ़िया से स्मार्टफोन को। कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने के लिए मिलेगा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा, टू मेगापिक्सल का depth of sensor camera. Camera performance बहुत ही एवरेज है, इतना बढ़िया से फोटोज़ आप नहीं ले सकते हैं। डे टाइम में फोटोज़ आपको एक अच्छी खासी मिल जाएगी, बट नाइट शॉट्स इतने बेहतरीन आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे इस स्मार्टफोन के ऊपर। वैसे नाइट मोड एनेबल है, आप उसके ऊपर बढ़िया से फोटोज़ क्लिक कर सकते हैं, बट एक फोटोज़ नाइट शॉट लेने के लिए लगभग चार सेकेंड लग जाते हैं। सो प्राइसिंग इज़ अराउंड साढ़े ग्यारह हज़ार इस बढ़िया से स्मार्टफोन की। सम ऑफ बेसिक फीचर की बात करें या uh, क्या स्पेसिफिकेशन है तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, ट्रिपल कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा, फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल का कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा, ट्रिपल कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा which is forty eight megapixel, two megapixel and two megapixel. Six G B sixty four G B का बेस वेरिएंट है और इसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पे मेरी बात करें कौन सा बढ़िया सा मेरे हिसाब से स्मार्टफोन है, टेन आप ले सकते हैं जो लगभग बजट इज़ अराउंड साढ़े तेरह हज़ार के आसपास है, या फिर आप Narzo 30 भी आप ले सकते हैं, ये भी बढ़िया सा स्मार्टफोन है। तो ये दो स्मार्टफोन है मेरे रिकमेंडेशन के हिसाब से, जो खरीदना आप बाय आउट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, क्लिक करके आप सीधे बाय आउट कर सकते हैं। So thank you so much video देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो भाई ज़रूर सब्सक्राइब मारो और हमेशा देखते रहो genron tech.